नमस्कार दोस्तों, रेडी टू Guide चैनल पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं Pacl की एक छोटी सी जानकारी। अतुल कामानी जी का एक कमेंट्स है जो कि हो सकता है दोस्तों ऐसे नोटिफिकेशन आपको भी देखने को मिल रहे हों। यानी कि जब आप Pacl की वेबसाइट पर जाते हैं, sebipaclrefund dot co dot in को सर्च करते हैं, वहां जाने के बाद जब आप अपना Pacl का सर्टिफिकेट नंबर डालते हैं, उसके साथ कैप्चा फिलअप करते हैं, तो दोस्तों वहां पर आपको किसी किसी को ये जो है डिटेल देखने को मिलती है कि total claim amount against your PAN is more than amount being considered at the stage for refund Pacl India, India limited. तो इसका क्या मतलब है दोस्तों, ये समझ में नहीं आता है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इसका मतलब है कि अभी जो सेबी की तरफ से आपको पैसे दिए जा रहे हैं, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये, तो आपकी जो राशि है पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक होने के कारण अभी विचार योग्य नहीं है, यानी कि अभी आपके पैसे देने के लिए विचार में नहीं है, अभी आपको पैसे नहीं दिए जा रहे हैं। इसके बाद जब बड़ा रिफंड चलेगा तब आपकी पॉलिसी पर विचार किया जाएगा। तो दोस्तों इसका सिंपल सा और छोटा सा ये नोटिफिकेशन है जो मैंने आपको बताया। इसके साथ साथ दोस्तों कुछ दूसरी कंपनी की आज बात करेंगे। बात करने वाले हैं दोस्तों Basil chit fund ईडी ने बेसिल कंपनी की 200 करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क की है। अब इनका क्या मैटर है, तो Basil international limited BIL के खिलाफ अपने अभियान को जारी रखते हुए प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने दोस्तों, ईडी ने क्या काम किया है, हाल ही में कंपनी की 200 करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क की है। बीआईएल पर जनता को 1700 करोड़ रुपए से अधिक ठगने का आरोप है, इन्होंने धोखाधड़ी की है दोस्तों। जिसके बाद खबरों के मुताबिक असम, आप देख सकते हो असम, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, झारखंड और उत्तर प्रदेश में बीआईएल की कई संपत्तियों को ईडी ने कुर्क किया था। संपत्तियों में होटल भी हैं, कारखाने हैं, मनोरंजन पार्क हैं, चाय बागान और फ्लैट शामिल थे और उन्हें धन शोधन रोकथाम अधिनियम पीएमएलए के प्रावधानों के तहत कुर्क किया गया था। ईडी ने बीआईएल के खातों से एक करोड़ सतहत्तर लाख रुपए का बैंक बैलेंस भी जब्त किया है। यानी कि ईडी ने बीआईएल की जो संपत्ति है दोस्तों एक करोड़ सतहत्तर लाख रुपए के जो बैंक अकाउंट थे उसको फ्रीज करा दिया था और अपनी शाखा कार्यालयों के नेटवर्क के माध्यम से Vamsi chemicalist, Nixic pharmaceuticals and specialist limited और बे-, बेसिल एक्सप्रेस जैसी अन्य कंपनियां जो कि बीआईएल ने विश्वसनीय निवेशकों से लगभग 1700 करोड़ रुपए ठग किए हैं। तो दोस्तों ये बड़ा ठग देखने को मिल रहा है और इसी के कारण 200 करोड़ रुपए की जो प्रॉपर्टी है इसको नीलाम किया जाएगा। तो एक छोटा सा अपडेट था बेसिल कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने वालों के लिए। तो हो सकता है दोस्तों आने वाले समय में कुछ और अपडेट आपको देखने को मिले। तो इसी के लिए दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें ताकि आपको लेटेस्ट जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।